हेलो फ्रेंड्स, आज बहुत ही सिंपल और आसान तरीके का trick लेके आए हैं तो काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है तो ज़रूर ट्राई करिएगा। इससे आपके हाथ गंदे नहीं होंगे, एकदम साफ़ सुथरा ये दाने इसके निकल के तैयार हो जाएँगे। सबसे पहले फ्रेंड्स हमने लिया है एक अनार और बी इसका जो ऊपर का हिस्सा है गोल राउंड में से हमने काट के निकाल दिया है। अब चाकू की मदद से इसे बीच बीच में कहीं कहीं पे इसे पाँच छः जगह पे इसे हमें कट का निशान लगा देना है। तो आप देख सकते हैं, अनार को पूरा नहीं काटना है, बस कट का निशान लगा देना है आधे में। तो इसी तरह से हमें पाँच छः जगह कट लगा के हम तैयार कर लिए हैं। अब इसे जो है हम खोल लेते हैं। चाकू की मदद से जितनी कलियाँ में हमने चाकू का निशान लगाया है, बस एक एक करके सारी कलियाँ खोल लेनी है इस तरह से। अब इसमें सफ़ेद सी जो परत है उसे हमें हटा देना है। तो अब इसे हम जो है क्या करेंगे, सभी के किचन में सामान उपलब्ध होता है, बेलन ले लें या पोटैटो मैशर ले लें या जो कुटनी वाली डंडी होती है उससे भी कर सकते हैं। बस अब इसे हमें हल्के हल्के हाथों से इस तरह से पीटना है और बहुत ही आसानी से अनार के दाने निकल के तैयार हो जाते हैं। हाथ भी गंदे नहीं होते और काले भी नहीं होते हैं और 10 मिनट का काम ये जो है 2 मिनट में हो जाता है। तो इसी तरह से जब हमें अनार छीलने होते हैं तो इसी तरह से हम छिलके तैयार कर लेते हैं। तो दाने एकदम साफ़ सुथरे निकल के तैयार हो जाते हैं। तो देख सकते हैं हमने आधा से ज़्यादा जो है इसी तरह से हल्के हाथ से इसे पीट पीट के सारे दाने निकाल लिए हैं। थोड़े बहुत जो बचे हैं तो जितनी जितने पीसे दिख रही हैं उस उस जगह पे हल्के हल्के हाथ से इस तरह से पीटना है तो सारे दाने निकल के आसानी से तैयार हो जाएँगे। तो बहुत ही सिंपल और आसान trick है और काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। अब इसमें जो हल्के फुल्के जो अगर दाने दिखें तो उसे आप चाहे हाथ से निकाल लें या इसे पीट लें। अभी इसे हम पीट लेंगे जितना हो सकेगा, निकल जाएगा आसानी से। अब इसमें जो थोड़े बहुत है कहीं कहीं पे दाने दिख रहे हैं, इसे हम हाथ से निकाल लेंगे। तो बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा और दाने निकल के तैयार हो गए। तो बहुत ही सिंपल तरीके से निकल के तैयार हो गया और जो सफ़ेद सफ़ेद से गूदे दिख रहे हैं वो हम हटा देंगे ताकि अनार देखने में अच्छा लगे और गूदा हम जो है ये छिलके हटा देंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से निकल गया है। आज की वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। धन्यवाद, बाय बाय।